चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक ठोस धात्विक गोले को पिघलाया जाता है और चौदह सेंटीमीटर आधार वाले व्यास, चौदह सेंटीमीटर आधार के व्यास वाले एक शंकु के रूप में ढाला जाता है, तो शंकु की ऊंचाई कितनी होगी? हम जानते हैं भाई कि जो यहाँ से वॉल्यूम होगा ना, दोनों ही केस में सेम होगा। वॉल्यूम तो दोनों ही केस में सेम होना है। यानी कि अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि भाई गोले की वॉल्यूम कितना होता है, sphere of volume, volume of sphere, ये क्या होता है आपका फोर अपॉन में थ्री पाई आर क्यूब होता है। और उसी तरीके से मैं आपसे बोलूँ कि भाई वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, तो आप बोलोगे भाई ये होता है आपका वन अपॉन में three pi r square h. तो अब दोनों ही दोनों ही वैल्यू को हम आपस में इक्वेट करा दें तो वैल्यू हमें निकल कर आ जाएगी, यानी कि हम कह सकते हैं कि फोर अपॉन में थ्री पाई आर क्यू की वैल्यू होनी चाहिए वन अपॉन में three pi r square h के बराबर होना चाहिए। तो अगर आप देखोगे तीन से तीन कट जाएगा यहाँ पर, पाई से पाई कट जाएगा यहाँ से। अब यहाँ पर फोर इंटू are की वैल्यू कितनी है, चौदह है, और यहाँ पर देखो आर की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, यानी कि आर स्क्वायर इंटू ऊंचाई हमें दे रखा है कितना भैया, ऊंचाई ही फाइंड आउट करनी है, ठीक है भाई। अगर आधार का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो यहाँ से रेडियस कितना हो जाएगा सात, यानी कि हो जाएगा सात इंटू सात इंटू एच। तो सात से दो बार में कटेगा और सात से ये भी दो बार में कटेगा, तो ये कितना हो जाएगा आपका भाई, दो दूनी के चार और चार चौके सोलह, और सोलह इंटू चौदह करेंगे ना, यानी कि हम एच की वैल्यू कितनी आएगी भाई, सोलह गुना चौदह आएगी। तो देखो अगर मैं करूँगा लास्ट डिजिट, लास्ट डिजिट कितना आना चाहिए, चार आना चाहिए, और चार किसमें, एक ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर फोर इसमें दिखाई दे रहा है, पर आपको मालूम है इतना कॉमन सेंस है कि भाई सोलह में चौदह से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौंसठ तो नहीं आएगा। इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो दो चार सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर फोर।